नमस्कार स्वागत है आपका देख रहे हैं दन यूस और मेरानी गुपता आपके साथ आपको बता दें कि कॉंग्रस पार्टी ने अपना फैसला वापस ले लिया है दरसल एक दिन पहले ही कॉंग्रस पार्टी की ओर से यह अलान किया गया था कि वो तमाम टीवी चैनल में ज इस टीवी डिबेट में हिस्सा लेंगे एक्जिट पोल पे चर्चा करेंगे ऐसे में बीजपी ने इस पूरी प्रक्रिया को लेकर के बड़ा कटाक्ष किया है आपको बता दे कि बीजपी ने साफ तोर से यह कह दिया है कि जो दल जो पार्टी इतना आसान फैसला नहीं ले करते हैं और यह कहते हैं कि हमारे प्रवक्ता खासकर कॉंग्रस पार्टी की जो प्रवक्ता है वो एक्जिट पोल जो दिखाए जाएंगे एक जुन की शाम उस पे हिसान नहीं लेंगे लेकिन अब जब बैठक होती है इंडिया लाइन्स की जो की मलेका अर्जुन खरगे घर पर होती है जहां पर तमाम दलों की नेटा इस बैठक में शामिल हुए थे तो वहीं ममताव एनरजी इस बैठक में कहीं भी नजर नहीं आई और इस बैठक के बाद एक प्रेस कॉंफरेंस किया जोता है नेताओं की ओड से जहां पर पवन खेरा ने ट्वीट करके इस ब इस बैठ होंगे वहां पर हिस्षदारी करेंगे ऐसे में अगर हम बात दूसरी ओर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की करें तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी भी अपने अध्धात्म यात्रा से वापस लोट चुके हैं आपको बता देधर उसल तीस माई को जब अधान मंत्री मोदी भी अपनी साधना खत्म कर चुके हैं आपको विस्तार से बताते हैं कि आकिर हुआ क्या जिसकी वज़े से इंडिया लाइन्स और कॉंग्रस पार्टी ने टीवी डिबेट से बहिशकार करने का अपना फैसला वापस ले लिए बतादे कि कुछ समय पहले ह पर जहां वो लिखते हैं इंडिया लाइन्स की बैठक में यह निर्णय लिया गया कि एक्जिट पोल से संबंदित बीज़ुपी वह उसके तंत्र को बेनकाप करना आवश्चक है एक्जिट पोल्स की डिबेट में भाग लेने के पक्ष और विरोध के तमाम पहलों पर चर कर हमला बोला है बताने की बीज़ुपी आईटी सेल के हैड अमित मालविया ने यह कहा कि खुद को पूरी तरह बेवकूफ बनाने के 24 घंटे बाद कॉंग्रस ने एक जिट पोल का बहिशकार करने का अपना फैसला वापस ले लिया है जो पार्टी इतना असान फैसला नही सवाल उठाते रहते हैं इससे पता चलता है कि वे हार चुके है इतिहास में बीज़ुपी टीसी बार सत्ता में वापस आ रही है जिसका मतलब है कि कोई सत्ता विरोधी लहड नहीं है यदि आप जीत और हार को समान रूप से स्वीकार नहीं कर सकते तो आपको आत्म निरिक क्षण की आवश्यक्ता है सुनिए शाइना एंसी का ये बयान क्यूंकि जो वो हार मानते नहीं तो वो एक्जिट पोल को नजर अंदाज नहीं करते हैं उनके प्रवक्ता आते चैनल पे कहीं भी वो जाना नहीं चाते हैं और सिर्फ सवाल प्रशन चिन उठाते हैं EVM के प्रवक्ता नहीं तो आपको इंट्रस्पेक्शन की आवशक्ता है कॉंग्रिस पार्टी तो सिर्फ बयान बाजी पर उत्री है कहीं न कहीं मोधी जी के उपर टिपने कहीं EVM के उपर टिपने और कहीं एग्जिब पोल के उपर टिपने ये इंडी अलायंस के पास कोई सोच नहीं कोई विचातधारा नहीं कोई विजिन नहीं कोई नीती नहीं कोई नियत नहीं सिर्फ इखटा होना और ये देखना कि आप मोधी जी को कैसे हरा सकते हैं ये मात्रव उनका एक लक्ष है लेकिन जनता और जनादेश तैक करती है कि मोधी जी की हार या जीत होगी और यहां विश्वास के साथ कह सकते हैं कि कोई अंटी इंकंबिंसी नहीं है प्रो इंकंबिंसी है इसलिए भारते जनता पार्टी की जीत हो रही है कॉंग्रेस पार्टी बार बार लगातार यह कहना कि EUM को लेके सबाल प्रशनë चिन में इस से अच्छा आप प्रशने चिन आप खुद के ऊपर कीजिए कि आपकी हार इतना क्यूं हो रहा है कि यहां तक कि आप एक रिजिनल पार्टी भी नहीं रहेंगे आते हुए दिन मे आपको बता दें जिस तरीके से ये बैठक हुई है उसमें वालेका अरजुन खरगे ने मीडिया को सम्भोधित करते हुए ये कहा कि इंडिया लाइन्स जो है वो 295 से अधिक सीटेल लाने चुआ रही है जबके हम पिछले आखड़ों को उठा करके देखें तो राहुल करें बीजुपी की बात करें तो ये शुरू से ही 400 पार का नारा ले करके चल रहे थे और इसमें कोई मद्भेद नजर नहीं आ रहा अभी भी तमाम जो बीजुपी के नेता है उन्हें पूरा विश्वास है कि इस बार वो 400 पार सीटेल लाकर के रहेंगे खैर देखना दिल मोधी ने गुरुवार शां से देश के सबसे ढक्षणी छोर परिस्थित कन्या कुमारी के प्रसद विवेका नंद रॉक मेमोरियल में Bas गंटे की ध्यान साधना शुरू की थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने विवाका नंद रॉक मेमोरियल में सुरियोदव के समय सुर्य अर्ग देने के बाद शनिवार को तीसरे और अंतिम दिन अपना ध्यान साधना जो है वो खत्म कर दिया है और इसी के साथ ही आपको बता दें कि जिस तरीके के महाल देखने को मिल रहे थे जब से बास सामने आई थी कि प्रधान मंत्री मोदी जो है वो ध्यान साधना करने के लिए करने खुमारी जाएंगे इसके बास सही विपाक्ष जो है इस पर सवाल उठा रहा था और कहीं सारे तो बगयादा एलेक्श दलों को करारा जवाब दिया और बीजुपी ने कहा कि विपाक्ष जो है वो प्रधान मंत्री मोदी की ध्यान साधना को लेकर के भी राशनेती कर रहे हैं बता दें कि बीजुपी ने ये कहा कि विपाक्ष के लोग ना तो भारत को समझते हैं और ना ही भारतियता को समझते बीज़पी के प्रवक्ता और सांसत शुधान शुत्रिवेदी ने कहा कि मोधी भारत राष्ट के सांस्कृतिक और पारंपरिक लोकाचार के साथ जीते हैं जो देश के विवन्न भागों में इस्थित मंदिरों में तथा यहां तक की बलुचस्तान जैसे स्थान में भी दिख कर दो देवाद